हेलो भाई मित्रों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। जय हिंद, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। तो दोस्तों ज़्यादा बातें ना करते हुए हम आज के वीडियो की ओर बढ़ते हैं। आज की वीडियो में हम आपको टॉप थर्टी क्वेश्चन कराएंगे जो आपकी इंडियन Army के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके Army के एग्जाम में बार बार आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों। तो दोस्तों ज़्यादा बातें ना करते हुए हम आज के पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन हमसे बड़ा अच्छा पूछा है दोस्तों। पहला क्वेश्चन पूछा है, विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ स्थित है दोस्तों? विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है दोस्तों? विश्व का में सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कहाँ है दोस्तों? जल्दी से आप अपना आंसर बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो गोरखपुर है वो सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम दूसरे नंबर प्रश्न की ओर। दूसरे नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा पूछा है। दूसरे नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, भारतीय रेलवे का एशिया में कौन सा स्थान है दोस्तों? जो भारतीय रेल है उसका एशिया में कौन सा स्थान है दोस्तों? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। जल्दी से दोस्तों लोग अपना आंसर बताओ। इसका आंसर जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो भारतीय रेलवे है वो एशिया की प्रथम रेल है और विश्व की दूसरी रेल है दोस्तों। बढ़ते हैं हम आज के तीसरे नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। तीसरे नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, किस जनगणना के बाद यह पता चला कि भारत की जनसंख्या जो है तेजी से बढ़ रही है दोस्तों? कौन सी जनगणना के बाद ये पता चला कि भारत की जो जनसंख्या है वो तेजी से बढ़ रही है? जल्दी से दोस्तों लोग अपना आंसर बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना थी उसके बाद दोस्तों यह पता चला कि भारत की जो जनसंख्या है वो तेजी से बढ़ रही है दोस्तों। बढ़ते हैं हम आज के चौथे नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। चौथे नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा पूछा है दोस्तों हमसे। चौथे नंबर का प्रश्न पूछा है दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित नागरिक हवाई अड्डा कहाँ है दोस्तों? जो भारत का सबसे ऊंचा ऊंचाई में है हवाई अड्डा नागरिक, वो कहाँ है दोस्तों? शिमला, लेह, श्रीनगर, गुवाहाटी। दोस्तों जल्दी से आप अपना आंसर बताओ। जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों और उनकी तैयारी बिल्कुल अच्छी है दोस्तों। लेह में सबसे ऊंचाई का वाला नागरिक हवाई अड्डा है दोस्तों। बढ़ते हैं आज के पांचवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। पांचवें नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है दोस्तों। पांचवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, भारत की उत्तरी से दक्षिण तट की लंबाई कितनी है दोस्तों? जो भारत का उत्तरी और दक्षिणी तट की जो लंबाई है वो कितनी है दोस्तों? जल्दी से आप अपना आंसर बताओ दोस्तों। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही है दोस्तों। जो बत्तीस चौदह किलोमीटर जो है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर जो है भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई है दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम छठे नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। छठे नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा पूछा है। छठे नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, सबसे लंबा तटीय रेखा वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो सबसे लंबा तटीय रेखा वाला राज्य है दोस्तों वो गुजरात है। बढ़ते हैं हम आज के सातवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। सातवें नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा पूछा है दोस्तों। सातवें नंबर का प्रश्न आज हमसे पूछा है, पेरिस शहर किस नदी के तट पर स्थित है? उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको यह प्रश्न आता होगा। तो दोस्तों जल्दी से अपना आंसर बताओ कि पेरिस किस नदी के तट पर स्थित है। जल्दी से दोस्तों, जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो सीन नदी है उसके तट पर जो है पेरिस शहर बसा है दोस्तों। आज के हम आठवें नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। आठवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, तारापुर परमाणु बिजली घर देश के किस राज्य में स्थित है दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि दोस्तों ये आपको प्रश्न आता होगा दोस्तों। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं महाराष्ट्र, उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। महाराष्ट्र में तारापुर बिजली घर है दोस्तों।
बढ़ते हैं आज के हम नौवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। नौवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, निम्न में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड में नहीं है दोस्तों? इन चार ऑप्शनों में से आप बताओ कि उत्तराखंड में कौन सा दर्रा नहीं है दोस्तों। जल्दी से दोस्तों आप अपना आंसर बताओ। ये प्रश्न आपको आता होगा, लगभग सभी बच्चों ने इसका आंसर सही दे दिया दोस्तों। जो दोस्तों लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो जोजिला दर्रा है वो उत्तराखंड में नहीं है और बाकी जो ये तीन दर्रे हैं, माना दर्रा, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा दोस्तों ये उत्तराखंड में स्थित है दोस्तों। इसकी एक ट्रिक भी है, नीति मना लो, मतलब उत्तराखंड जाने के लिए नीति बना लो। नीति नीति से हो गया नीति दर्रा, मना से हो गया मना दर्रा, लोक से हो गया लिपुलेख दर्रा। तो दोस्तों आज के हम दसवें नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि नौवें नंबर का प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो दसवें नंबर का प्रश्न दोस्तों हमसे पूछा है, वनों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में हुआ दोस्तों? ये प्रश्न आपको आता होगा, मुझे उम्मीद है, और इस प्रश्न में आप अपना कंपटीशन चेक कर सकते हैं कौन बच्चा इसका सही आंसर दे रहा है दोस्तों। तो इसका आंसर जो मित्र लोग मेरे ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो वनों का राष्ट्रीयकरण हुआ था वो उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था दोस्तों। बढ़ते हैं हम आज के ग्यारहवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। ग्यारहवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, मेघमोहन रेखा भारत और चीन को कहा जाता है, यह सीमा कब निर्धारित की गई दोस्तों? जो मेघमोहन रेखा है वो कब निर्धारित की गई? जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो मेघमोहन रेखा है वो निर्धारित 1914 में की गई थी और ये शिमला में की गई थी दोस्तों। साथ ही इस प्रश्न से आपके दो क्वेश्चन क्लियर हो गए। पहले तो क्वेश्चन ये है कि मेघमोहन रेखा किसके बीच है, तो मेघमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच है, और डूरंड रेखा है वो अफगानिस्तान और भारत के बीच है, और रेड क्लिफ रेखा पाकिस्तान और भारत के बीच है। दोस्तों ये कल की वीडियो में मैंने आपको अच्छे से बता रखा है, अगर आपने हमारी कल की वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके कल की वीडियो देखिए, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें आपको क्लियर करा रखी हैं दोस्तों। तो बारहवें नंबर का प्रश्न आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिस चीज़ की आप तैयारी करते हैं ये उसी की चीज़ का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन हमसे पूछा है, भारतीय सेना की स्थापना कब हुई? दोस्तों ये प्रश्न तो आपको जरूर आना चाहिए, लगभग सभी बच्चों ने इसका सही आंसर दे दिया, बहुत अच्छा दोस्तों, यही मुझे आपसे उम्मीद थी दोस्तों। इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए है, अठारह सौ पचानवे में जो हमारी भारतीय सेना है इंडियन Army, उसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी में हुई थी दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम तेरहवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। तेरहवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, ये भी आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसे भी आप स्टार लगा लो। तो ये पूछा है हमें, वर्तमान में भारतीय सेना की कितनी कमानें कार्यरत कमाने हैं दोस्तों? जो वर्तमान में भारत की कार्यरत कमाने हैं दोस्तों वो जल्दी से आप हमें बताओ। तो मुझे उम्मीद है कि सभी बच्चों ने इसका सही आंसर दे दिया दोस्तों। तो इसका सही आंसर जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। वर्तमान में सात जो है कार्यरत कमाने भारतीय सेना की हैं दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम चौदहवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। चौदहवें नंबर का प्रश्न भी आपके भारतीय सेना यानी इंडियन Army से रिलेटिव है। तो भारतीय सेना की सबसे छोटी इकाई को क्या कहा जाता है दोस्तों? मुझे उम्मीद है कि ये प्रश्न भी आपको आता होगा दोस्तों। तो जल्दी से आप अपना आंसर बताओ, जल्दी से बताओ दोस्तों। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनकी तैयारी बहुत अच्छी है और उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो भारतीय सेना की सबसे छोटी इकाई है उसे सेक्शन कहा जाता है मेरे दोस्तों। तो बढ़ते हैं आज के हम पंद्रहवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। पंद्रहवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, फ्रांसीसी की क्रांति की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी दोस्तों? जल्दी से बताओ दोस्तों। जो दोस्त लोग लाइव हैं वो लाइव में बताओ, और जो दोस्त लोग ये वीडियो हमारे कल देखेंगे या बाद में देखेंगे वो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताओ दोस्तों। तो दोस्तों जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी वो हुई थी सत्रह सौ नवासी में दोस्तों। तो कैसी लग रही है आपको हमारी वीडियो, आप कमेंट करके बताओ। साथ ही एक एक लाइक करो दोस्तों, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप भी हमारे लिए एक लाइक करो दोस्तों। कल की वीडियो में हमने आपसे कहा था कि हमें डेढ़ सौ लाइक चाहिए, पर वो दोस्तों अभी तक पूरा नहीं हुआ है। तो दोस्तों हम बढ़ते हैं आज के हम सोलह नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। जो दोस्त लोग चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, साथ ही हमारे चैनल के अन्य वीडियो भी देखो। हमने ऐसी इंडियन Army से रिलेटिव बहुत सारी वीडियो बनाई है दोस्तों, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं दोस्तों, और साथ ही हम कराएंगे आगे भी। तो दोस्तों हम बढ़ते हैं सोलह नंबर प्रश्न की ओर। सोलह नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है दोस्तों, सोलह नंबर का क्वेश्चन हमसे ये पूछा है, भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था दोस्तों? मुझे उम्मीद है ये तो प्रश्न सभी दोस्तों को मेरा आता होगा। लगभग लगभग सभी बच्चों ने इसका आंसर बिल्कुल सही दे दिया है। जो मित्र लोग मेरे ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। जो दोस्तों जो भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था दोस्तों वो सारनाथ में दिया था दोस्तों। तो बढ़ते हैं आज के सत्तरवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। सत्तरवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, सांची का स्तूप किसने बनाया दोस्तों? उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न आता होगा दोस्तों। तो जल्दी से बताओ दोस्तों कि सांची का स्तूप किसने बताया। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अशोक, उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। अशोक ने सांची का स्तूप बनाया था दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम अठारहवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। अठारहवें नंबर का प्रश्न भी बहुत अच्छा पूछा है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आप सभी को आता होगा। हड़प्पा नगर की खोज किसने की दोस्तों? जल्दी से बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। दयाराम साहनी ने हड़प्पा नगर की खोज की थी दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम उन्नीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। उन्नीसवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, विश्व में नवजागरण की शुरुआत किस देश में हुई थी दोस्तों? जो विश्व में है वो नवजागरण की शुरुआत किसने, किस देश से हुई थी दोस्तों? जल्दी से बताओ। Italy, Britain, France, Germany. दोस्तों जल्दी से आप अपना आंसर बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो इटली में हुई थी जो वो नवजागरण की शुरुआत इटली देश से हुई थी दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम बीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। बीसवें नंबर का प्रश्न तो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसे आप स्टार लगा लीजिए। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम आज के बीसवें नंबर प्रश्न की ओर। बीसवें नंबर का प्रश्न लगभग लगभग सभी बच्चों ने क्वेश्चन करने से पहले ही इसका आंसर बता दिया। तो करो या मरो का नारा किसने दिया था दोस्तों? आपको मुझे उम्मीद है ये प्रश्न आता होगा दोस्तों। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। साथ ही उनकी तैयारी बहुत अच्छी है दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम आज के इक्कीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। इक्कीसवें नंबर का प्रश्न भी बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है दोस्तों। लाख बख्श की उपाधि किसके दी गई है दोस्तों? जो लाख बख्श की उपाधि है वो इनमें से किसे दी गई है दोस्तों? जल्दी से आप अपना आंसर बताओ दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न भी आपको आता होगा। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी। तो बढ़ते हैं हम आज के हम बाईसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। बाईसवें नंबर का प्रश्न भी बहुत अच्छा है दोस्तों। नील दर्पण के लेखक कौन है दोस्तों? जल्दी से बताओ अपना आंसर। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। जो दीन बंधु मित्र थे उन्होंने नील दर्पण पुस्तक लिखी थी दोस्तों। तो तेरहवें नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और ये प्रश्न भी आपके लिए अच्छा प्रश्न है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि सभी को यह प्रश्न आता होगा। तो दोस्तों जल्दी से बताओ कि मोती मस्जिद का निर्माण किस शासक ने कराया था दोस्तों, जल्दी से बताओ मोती मस्जिद का निर्माण किस शासक ने कराया था। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही था दोस्तों, शाहजहां ने जो था मोती मस्जिद का निर्माण कराया था। साथ ही दोस्तों कल की वीडियो में हमारा एक क्वेश्चन था कि आगरा शहर किसने बसाया, तो दोस्तों उसमें भी शायद हमने शाहजहां बोल दिया था, तो वो क्वेश्चन थोड़ा रॉन्ग था, हमें क्षमा करना। तो उसका आंसर हमने बाद में अपने कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया था, उसका आंसर जो था दोस्तों सिकंदर लोदी था। बढ़ते हैं आज के हम चौबीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। चौबीसवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, भारत ने अपना पहला उपग्रह अंतरिक्ष में किस देश की सहायता से भेजा था दोस्तों। ये प्रश्न आपको आता होगा कि भारत ने अपना पहला उपग्रह किस देश की सहायता से भेजा था दोस्तों, अमेरिका, फ्रांस, रूस, चीन। जल्दी से दोस्तों आप लोग अपना आंसर बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है मित्रों। तो रूस की सहायता से भारत ने अपना पहला उपग्रह अंतरिक्ष में भेजा था दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम पच्चीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। पच्चीसवें नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा पूछा है, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत कब से हुई थी दोस्तों, जल्दी से बताओ दोस्तों। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। 1969 में जो था उन्नीस सौ उनसत्तर में भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी दोस्तों। तो बढ़ते हैं आज के हम छब्बीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। छब्बीसवें नंबर का प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, रजत क्रांति संबंधित है दोस्तों। जल्दी से बताओ दोस्तों इन ऑप्शनों में से किसके साथ रजत क्रांति संबंधित है, मांस, अंडा, कोयला, झींगा मछली। दोस्तों रजत क्रांति जो संबंध है, जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अंडा, उसका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। रजत क्रांति जो है वो अंडा उत्पादक से संबंधित है दोस्तों। बढ़ते हैं आज के हम सत्ताईसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। सत्ताईसवें नंबर का प्रश्न भी आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है राजधानी से आपके एग्जाम में हर बार एक क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी संभावना होती है। तो दोस्तों जल्दी से बताओ असम की राजधानी कहाँ है दोस्तों, जल्दी से बताओ दोस्तों असम की राजधानी कहाँ है। उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्तों लोगों को ये प्रश्न आता होगा। लगभग लगभग सभी बच्चों ने इसका सही आंसर दे दिया। जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है, तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ईटानगर जो है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए दोस्तों मणिपुर की राजधानी कहाँ स्थित है, तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, इम्फाल जो है वो मणिपुर की राजधानी है। तो दोस्तों अगर आपके एग्जाम में मिजोरम की राजधानी आ जाए तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, आइजॉल जो है वो मिजोरम की राजधानी है। तो दोस्तों बढ़ते हैं आज के हम अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न से पहले दोस्तों मैं आपसे एक चीज़ कहूँगा और वो हर वीडियो में कहता हूँ कि आप अपने इस वीडियो को अपने तमाम अजीज मित्रों के साथ शेयर कर दीजिए दोस्तों। साथ ही वीडियो को एक लाइक करिए और कमेंट में हमें ये बताइए कि आज के हमारे तीस के क्वेश्चनों में से आपने कितने क्वेश्चन करे, और साथ ही कमेंट में हमें जय हिंद लिखिए, उससे हमारा जो होता है उत्साह और भी बढ़ता है। और अगर हमारा उत्साह बढ़ता है तो हम आपके लिए और भी अच्छा कंटेंट लाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम अट्ठाईसवें नंबर प्रश्न की ओर। अट्ठाईसवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, भारत में अब तक कितनी बार आपातकाल लागू हुआ है दोस्तों, जल्दी से बताओ भारत में अब तक आपातकाल कितने बार लागू हुआ है। उम्मीद करता हूं कि सभी दोस्तों को ये प्रश्न आता होगा। जो दोस्त लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर दोस्तों बिल्कुल सही है। मित्रों अभी तक जो है वो तीन बार भारत में आपातकाल लागू हुआ है। बढ़ते हैं आज के हम उनतीसवें नंबर प्रश्न की ओर दोस्तों। उनतीसवें नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, परमवीर चक्र का गठन किस वर्ष हुआ था दोस्तों? जो परमवीर चक्र है उसका गठन किस वर्ष हुआ था? लगभग सभी दोस्तों लोगों को ये प्रश्न आता है। तो जो दोस्त लोगों ने ऑप्शन नंबर बी बताया उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों, 1950 में परमवीर चक्र का गठन हुआ दोस्तों। और तीसवें प्रश्न होने के बाद सभी लोग दोस्त लोग जाते वक्त वीडियो को एक एक लाइक करेंगे और हमें बताएंगे कि आपने इन तीस प्रश्नों में से कितने प्रश्न करें, और साथ ही अपने तमाम अजीज मित्रों को इस वीडियो को शेयर करेंगे दोस्तों। तो तीसरे नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तीसरे नंबर का प्रश्न हमसे पूछा है, भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था दोस्तों? ये आप प्रश्न आपको आता होगा, मुझे उम्मीद है दोस्तों। तो जल्दी से आप अपना आंसर बताओ कि भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था दोस्तों, जल्दी से बताओ। जो दोस्त लोग इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों। शिव कुमार सेन जो थे वो प्रथम चुनाव आयुक्त थे दोस्तों। दोस्तों आज के आपके 30 प्रश्न में से कितने प्रश्न सही हुए दोस्तों? अगर आपने 26 प्रश्न या 25 प्लस प्रश्न करे दोस्तों तो आपकी तैयारी सराहनीय है। साथ ही दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें और अपने तमाम अजीज मित्रों के साथ इसे शेयर करें। और साथ ही दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हर शाम साढ़े आठ बजे आपको हमारी लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो बगल में घंटी वाला आइकन आएगा उसे आप ऑल पे कर दीजिए, जिससे आपको जब भी हम पढ़ाते हैं उससे आधा घंटा पहले दोस्तों नोटिफिकेशन आ जाए। तो दोस्तों आपसे कल मिलते हैं साढ़े आठ बजे पक्का मिलते हैं दोस्तों। आप हमें कमेंट करके बताना कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, साथ ही आपके तीस में से कितने क्वेश्चन हुए। तो दोस्तों कल मिलते हैं आपसे साढ़े आठ बजे दोस्तों, पक्का मिलते हैं। तो दोस्तों आज के लिए हमारी वीडियो का सफ़र यहीं तक था दोस्तों। तो जय हिंद दोस्तों, जय भारत।